अस्सलाम वालेकुम। ब्राइट स्पार्क CSS अकेडमी के YouTube channel speak with knowledge पर आपको खुशामदीद। आज का जो लेक्चर है general science and ability का, इसमें सेट नाइन को डिस्कस किया जाएगा और ये 1994 टू 2015 के जो क्वेश्चंस हैं उनमें से मून के ऊपर टेन क्वेश्चंस को और अर्थ के ऊपर फिफ्टीन क्वेश्चंस को हम देखेंगे। आगे चलते हैं। आज के लेक्चर में जो पहला क्वेश्चन है वो है lunar eclipse occurs when the moon is in its dash. आपने लूनर एक्लिप्स के बारे में बताना है कि ये कब होता है, जब चाँद अपनी फुल फेज़ में होता है, जिसको आप पूरा चाँद बोलते हैं। ठीक है, लूनर एक्लिप्स का अगर आपको पता है तो ठीक है, अदरवाइज़ मैं आपको बता देती हूँ ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें मून और सन के इन बिटवीन अर्थ आ जाती है। इधर डायग्राम में आपको एक साइड पे नज़र आ रहा है। जिन लोगों ने लिए हैं प्रीवियस लेक्चर्स उनको ये पीछे कवर हो चुका होगा सोलर सिस्टम के टॉपिक में। उसमें काफ़ी डिटेल में आपने चीज़ें देखी अर्थ की, मून की और दूसरे प्लैनेट्स की। नेक्स्ट जो मून के ऊपर क्वेश्चन है वो है कि आपका जो अबंडेंट एलिमेंट है मून के ऊपर वो कौन सा है, तो वो आपने बताना है टाइटेनियम। टाइटेनियम जो है ये ऑक्साइड्स की फॉर्म में पाया जाता है, आयरन ऑक्साइड्स की फॉर्म में पाया जाता है और जो फार्मूला है इसका वो है T I F E O three. ठीक है, यानी कि आयरन और ऑक्साइड्स के जो एटम्स हैं उनको भी साथ ये मिलाकर रखता है, कंपाउंड फॉर्म में ये एग्जिस्ट करता है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है वो है कि अगर आप एक रॉक के पीस को मून टू अर्थ लेकर आएँ तो क्या चेंज आएगा, तो वो आपने बताना है कि उसका जो वेट है उसके ऊपर चेंज आ जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर आपकी रॉक है उसका वेट है, सपोज मैं आपको बता रही हूँ, अगर आपकी कोई रॉक है और उसका जो वेट है वो सपोज सिक्सटी के जी है, ठीक है, उसको जब आप लेकर जाएंगे ज़मीन के ऊपर तो उसके मैस में डिफरेंस आ जाएगा। ठीक है, वो कैसे कि आप उसको सिक्स के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो उसका जो वेट है वो मून वेट होगा, और अगर आप उसको डिवाइड कर देंगे सिक्स पर तो वो आपकी अर्थ वेट बन जाएगा। यानी कि सिक्स टाइम आपका जो मैस है वो इंक्रीज़ हो जाता है ग्रेविटेशनल पुल की वजह से, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की वजह से और फोर्सेस की वजह से ये जो चेंज है वो आता है। Which monthly of calendar year can lack a new moon. ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है और इसमें आपने बताना है कि ऐसा मंथ जिसमें फुल मून नहीं होता या न्यू मून जो है वो नहीं आपको नज़र आता, तो वो है फेब्रवरी। ये नासा के अकॉर्डिंग रीडिंग है। वैसे कुछ लोग जो हैं वो मई में कंफ्यूज होते हैं और कुछ जो हैं वो नवंबर कंसिडर करते हैं, बट आपका जो एग्जैक्ट आंसर है अकॉर्डिंग टू नासा's रीडिंग वो है फेब्रवरी। ठीक है, यही वजह कि उसके 28 डेज होते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है, the moon, sorry the mass of moon in comparison to the earth is dash. जी, आपका जो मैस है मून का ज़मीन के कंपैरिजन में वो कितना है, तो वो 80 गुना ज़्यादा होता है। ठीक है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। आगे चलते हैं, मैस आप लिख लीजिएगा अर्थ का किस कितना है, उसको 80 के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका ये जो नेचुरल सेटेलाइट है उसका मैस निकल आएगा। The natural satellite of the earth is dash. जी, अब जो आपके प्लैनेट्स हैं उनमें से हर एक सेटेलाइट जो है, हर एक प्लैनेट जो है उसके आगे से फर्दर नेचुरल सेटेलाइट्स होते हैं। फॉर एग्जांपल इधर अर्थ की बात की जा रही है तो इसका एक ही है और वो है मून, और मून जो है ये सारे सेटेलाइट्स में पाया जाता है, यानी कि जुपिटर के भी डिफरेंट मून्स हैं, मार्स के भी डिफरेंट मून्स हैं, यूरेनस के भी डिफरेंट हैं, ठीक है, मरकरी के भी डिफरेंट हैं, लेकिन इनका जो नंबर है वो वेरी करता है from planet to planet. Earth का एक है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अक्सर पूछा जाता है। आगे चलते हैं, कहते हैं कि मैक्सिमम नंबर ऑफ मून्स किसके पास है, कौन सा ऐसा सोलर सिस्टम का प्लैनेट है जिसके पास है, तो वो जुपिटर है। एग्जैक्ट जो है वो 57 बताया जाता है, लेकिन आ, कुछ लोग जो हैं साथ इसके मैसिव बॉडीज़ को भी ऐड कर लेते हैं जिनकी कन्फ्यूजन हो, तो 79 जो है बताते हैं। अभी आपकी ऑप्शंस के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आ, पूछा जा रहा है नंबर या नहीं, तो ज़्यादा जो है आपकी जुपिटर के मून है। ये इधर डायग्राम भी आपको नज़र आ रही है, ये बेसिकली कुछ मून्स हैं आपके जुपिटर के जिनकी डायग्राम इधर पेस्ट की गई है। आगे चलते हैं। यस, ये देखें, ये वही क्वेश्चन है मून का और जो अर्थ का कम्बिनेशन था, कंपैरिजन था वेट के हिसाब से रेशो में, और वो क्या है कि weight on moon is 1/6 of that that on the earth. ठीक है, यानी कि कोई भी आपका जो ऑब्जेक्ट है उसको जब आप लेकर जाते हैं मून के ऊपर तो वो 6 टाइम बढ़ जाता है।
ये चीज़ आगे भी मैंने आपको बताई, पिछला वो जो रॉक उन्होंने पूछा था। Tides in the oceans are caused by dash. जी, अब आपने बतानी है कि टाइड्स जो हैं ओशंस में प्रोड्यूस जब होती हैं तो वो किस वजह से होती हैं। ये जो समंदरी लहरें हैं जिनको बोलते हैं, तुग़यानी का अमल भी कुछ लोग बोलते हैं इसको, तो वो किस वजह से होती हैं? वो आपकी gravitational attraction of sun and moon की वजह से होती हैं। यानी कि जो आपकी ज़मीन है, आपको पता होगा कि ज़मीन के अंदर बहुत ज़्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स पाई जाती है, ठीक है। वो जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसकी वजह से सन एंड मून जो है इनको आपस में इनकी अट्रैक्शन हो जाती है, वो आपस में बॉन्डिंग बन जाती है। That is why tides are produced. जी, ये भी टाइड्स के ऊपर ही क्वेश्चन है। कहते हैं most important effect of the moon on earth is dash. अब जो मून है, आपको पता है कि जितनी भी नेचुरल बॉडीज़ हैं सेटेलाइट्स में, उनका इम्पैक्ट होता है उनके प्लैनेट्स के ऊपर, ठीक है। मून की अगर बात की जाए तो उसका जो सवियर इम्पैक्ट आता है आपके प्लैनेट यानी कि अर्थ के ऊपर, वो ये है कि ये जब फुल फेज़ में होता है तो टाइड्स प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है, जिसे आप बोलते हैं फुल फेज़ मून, पूरा चाँद जब उस फेज़ में आता है तो वहाँ पर टाइड्स प्रोड्यूस होती हैं किसी भी ओशनिक बॉडी में। ये इधर आपको नज़र आ रहा है, ऊपर वाली जो है ये डायग्राम आपको न्यू मून की है, नीचे वाली फुल मून की है। और जब न्यू मून होता है तो आपका जो मून है वो बिटवीन होता है अर्थ एंड सन, और वो उसको अपनी तरफ खींचता है। लेकिन जब आपका मून फुल हो जाता है तो वो टिल्टिंग की वजह से चला जाता है ऐसी पोजीशन में जहाँ पर अर्थ जो है वो उसको प्रोवाइड करती हैं क्या, शेडो। तो आगे से आप देख रहे हैं कि ये जो अर्थ है वो आ गई है। अब सूरज ने खींचना है उसको अपनी तरफ या चाँद ने उसको खींचना है अपनी तरफ, तो क्या होगा कि जो टाइड्स हैं वो इन रिजल्ट बन जाएँगी। ये जितने भी क्वेश्चंस थे ये मून के ऊपर थे। आगे जो टॉपिक नंबर टू है उसमें हम अर्थ के कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे। और अर्थ के ऊपर जो पहला क्वेश्चन है वो है who was the first to measure earth radius. ज़मीन का जो रदास है उसको पहली मर्तबा किसने मेजर किया, ठीक है। ये इरेटोस्थीन्स ने किया था और इसने बताया था कि ज़मीन का जो इनर पॉइंट है, ठीक है, रेडियस के बारे में आपको मैं बताने लगी हूँ। ज़मीन का जो सेंट्रल पॉइंट है, मिड पॉइंट है, वहाँ से लेकर इसके ऑर्बिट की आउटर लेयर तक का जो डिस्टेंस है that is known as radius, ठीक है। It was the very first time when the concept of radius was given in front of us, ठीक है।
और अगर आप बात करें डायामीटर की, तो डायामीटर भी मैं इधर आपको बता देती हूँ। डायामीटर एक बाउंड्री से दूसरी बाउंड्री तक का जो हॉरिजॉन्टल डिफरेंस होता है या डिस्टेंस होता है उसको बोला जाता है। और एक चीज़ इन दोनों के कंपैरिजन में आ जाती है सरकमफेरेंस। तो वो पूरा जो ऑर्बिट है ये उसका एक पॉइंट से स्टार्ट कर दो मेजरमेंट करना और अगेन उसी पर अगेन आपने आकर एंड करना है, that is known as your circumference. तो ये तीनों डेफिनेशंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके मैथ्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपकी फिज़िक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके जो ये ज्योग्राफी का इधर पोर्शन है CSS के पास्ट पेपर्स का, उनमें भी इसके ऊपर क्वेश्चन डिफरेंट डायमेंशन से पूछा जाता है। तो आपने बताना है कि जो इरेटोस्थीन्स था उसने पहली बार ज़मीन का जो रदास था उसके बारे में बताया था, ठीक है। गैलीलियो के ऊपर भी क्वेश्चन आता है कि गैलीलियो ने क्या बताया था। गैलीलियो ने बताया था कि जो ज़मीन है वो सूरज के गिर्द घूमती है for the very first time. Yes, next question है who propound the theory that the earth revolves around the sun in its axis in a heliocentric system. ठीक है, हेलियोसेंट्रिक सिस्टम बोलते हैं ऐसा सिस्टम जिसमें ज़मीन सूरज के गिर्द घूमती है और साथ में वो टिल्ट भी करती है अपने एक्सिस के अराउंड। ठीक है, इधर खाली रेवोल्यूशन की बात नहीं की जा रही, इधर आपकी एक्सिस की रोटेशन की बात भी की जा रही है। तो ये for the very first time Copernicus ने दिया था और इन्होंने बताया था कि जो डे एंड नाइट का चेंज आता है आपके प्लेनेट सिस्टम में, वो ये इसकी टिल्टिंग की वजह से ही आता है। जी, नेक्स्ट जो अर्थ के ऊपर क्वेश्चन है वो है the most abundant element in the earth atmosphere is. अब अर्थ एटमॉस्फेयर की बात की जा रही है, अर्थ क्रस्ट की बात नहीं की जा रही, ठीक है। अबंडेंट एलिमेंट जो है इसके बारे में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। अर्थ एटमॉस्फेयर का जो अबंडेंट एलिमेंट है वो है नाइट्रोजन, लेकिन अर्थ क्रस्ट का जो अबंडेंट एलिमेंट है वो क्या है, ऑक्सीजन, ठीक है। नाइट्रोजन अबंडेंट है इधर तो ये 78% पाई जाती है आपके एटमॉस्फेयर में। यस, ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इक्विनॉक्स मीन्स डैश। इक्विनॉक्स किसको बोलते हैं? इक्विनॉक्स बोलते हैं आपकी प्लेनेट की ऐसी कंडीशन या ऐसा क्लाइमेटोलॉजिकल चेंज जब डेज एंड नाइट्स का जो ड्यूरेशन है वो इक्वल हो जाता है। इधर डायग्राम आपको दिखाई जा रही है, ये आपको चारों जो फेजेस दिखाई जा रही हैं आपने।
टू टाइप्स के जो हैं वो आपके पास आ जाते हैं इक्विनॉक्सेस, और ये सेंटर में आपको नज़र आ रहे हैं इस ऑर्बिट में ऑटोमनल इक्विनॉक्स, और नीचे जो है उसके वेरी लोएस्ट ये है आपके पास वर्नल इक्विनॉक्स। अब जो फर्स्ट वन है वो twenty two to twenty third September तक होता है, यानी कि इस ड्यूरेशन में डेज़ एंड नाइट्स जो हैं वो इक्वल होती हैं, और मार्च ट्वेंटी टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक जो है वो इक्वल होती हैं डेज़ एंड नाइट्स। उसके कंपैरिजन में ये आपको दिसंबर और जून की जो बात की जा रही है इसका भी आपको पता होना चाहिए। इनमें जो है एक में डेज़ का डिफरेंस जो है वो ज़्यादा होता है और एक का कम होता है, यानी कि दिसंबर में जो आपकी नाइट्स हैं वो ज़्यादा होती हैं और जून में आपके जो डेज़ हैं वो ज़्यादा होते हैं। आप सबको पता है इसका, लेकिन जो इनकी डेट्स हैं ये इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर आ सकता है क्वेश्चन। जी, कहते हैं the planet nearest to the earth is known as, हाँ ये है आपका मरकरी। अब ये जो क्वेश्चन है ये दो तरीके से पूछा जा सकता है, आपने इसको देख लेना, काफ़ी इंटरेस्टिंग ये क्वेश्चन है। इधर आपसे पूछा गया कि ज़मीन का जो नियरेस्ट प्लैनेट है वो कौन सा है, मरकरी है। आपसे इस तरीके से भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है आपके लिए कि जो सन का नियरेस्ट है प्लैनेट वो कौन सा है, तो वो भी मरकरी है। आगे चलते हैं, कहते हैं lines drawn parallel to the equator are known as dash. आपका जो इक्वेटर है वहाँ पर आपके ग्लोब के ऊपर जो लाइंस ड्रॉ की जाती हैं पैरेलल या फिर हॉरिजॉन्टल वे में, तो उनको क्या बोला जाता है, उनको लैटिट्यूड बोला जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन आपने आ, देखा होगा, अक्सर आता रहता है ये। और अगर यही लाइंस हॉरिजॉन्टली ना हो और पैरेलल हो तो उनको हम एल्टीट्यूड्स बोलते हैं, या फिर लॉन्गिट्यूड्स भी कुछ लोग बोल लेते हैं। आगे चलते हैं, कहते हैं the imaginary line on the earth surface which closely follows 180 degree meridian is known as dash. जी, अब ये इसका जो आंसर है वो है इंटरनेशनल डेट लाइन। ये इंटरनेशनल डेट लाइन आपको इधर डायग्राम में दिखाई जा रही है आपकी इक्वेटर के ऊपर मेरिडियन लाइन के बिल्कुल पास, और ये जिग जैग की फॉर्म से स्टार्ट होती है, थोड़ा सा अंदर इंटरप्ट होती है, फिर आगे से ये जाकर नीचे आपके ऑर्बिट का जो पोल है वहाँ पर मिल रही है, साउथ टू नॉर्थ तक ये जाती है। इसमें क्या होता है कि ये इस लाइन के ऊपर जितने भी आपके आ जाते हैं ओशनिक क्रस्ट वाले इलाका जात या फिर आपके टेरिटोरियल क्रस्ट वाले जो एरियाज़ आ जाते हैं, वाटर या फिर आपकी कम्युनिटीज़ वगैरह, वो सारे इलाकों में आपका जो टाइम है वो एक जैसा होता है, ठीक है। वैसे तो आपको पता है ना कि हाफ जो आपकी अर्थ है उसके ऊपर डे होता है, हाफ के ऊपर नाइट होता है, और ये टिल्टिंग इफेक्ट की वजह से आता है। लेकिन ये जो इंटरनेशनल डेट लाइन होती है इसमें ऐसा होता है, ये नवंबर में बेसिकली देखी जाती है, इसमें ऐसा होता है कि पूरी आ, जो throughout the world date है वो एक ही होती है, और वो कहाँ कहाँ होती है, ये जो मेरिडियन लाइन के ऊपर इंटरनेशनल डेट लाइन आपको दिखाई जा रही है यहाँ। आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी ज्योग्राफी के हवाले से है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अर्थ के ऊपर ही है। कहते हैं deepest place on earth is, जी ये मेरियाना ट्रंच है, ठीक है। ट्रंच बोलते हैं ऐसी जगह को जहाँ पर बहुत ज़्यादा एक डीप किस्म का डिप्रेशन हो आपकी अर्थ सरफेस के ऊपर, ठीक है। और ये डिफरेंट टाइप्स की होती हैं, जो डीपेस्ट है आपकी प्लेस अर्थ के ऊपर वो मेरियाना है। इसकी जो लेंथ और विड्थ है वो भी आपसे पूछी जा सकती है, तो वो भी आप देख लीजिएगा। यस, ये भी समझने वाला एक क्वेश्चन आया है आगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कहते हैं a body can escape the gravitational pull of the earth if it is thrown up with the velocity of, जी कितनी वेलोसिटी के साथ उसको पुल अप किया जाएगा, सेवेंटी माइल्स पर सेकेंड। अब ये है क्या क्वेश्चन बेसिकली, ये आपको कहते हैं कि आपकी ज़मीन के ऊपर ग्रेविटेशनल पुल पाया जाता है। आप सबको पता है ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो है आपकी अर्थ की, और कहाँ तक जो है ये ग्रेविटेशनल पुल जो है वो पाया जाता है। तो ये आपने बताना है कि अगर एक बॉडी को हम सेवेंटी माइल्स पर सेकेंड के हिसाब से थ्रो अप करें, ठीक है, अपवर्ड उसको फेंकें, उसको पुल अप करें, तो क्या होगा कि इतना डिस्टेंस कवर करने के बाद वो उस पुल की रेंज से बाहर चली जाएगी, ठीक है, फिर वो कहीं और जा सकती है, आपके प्लेनेट के ऊपर यानी कि अर्थ के ऊपर उसका फॉल नहीं होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है, सेवेंटी माइल्स पर सेकेंड। इससे आपको ये भी अंदाज़ा हो सकता है कि ज़मीन इस रेंज में चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है, खींचती है। यस, लाइट जो ट्रेवल करती है आपकी सन से आपकी अर्थ तक आती है, वो कितना टाइम ड्यूरेशन लेती है, वो एट मिनट्स लेती है। इलेवन वन जो क्वेश्चन है वो है light from the sun travels a distance before it reaches earth. Ji eight minute में अब उसने कितना फासला तय करना है। पिछले क्वेश्चन में आपने बताया कि लाइट जो है वो सन टू अर्थ जब आती है तो वो एट मिनट्स लेती है, लेकिन वो फासला कितना तय करती है, इस क्वेश्चन की ये रिक्वायरमेंट है, तो वो कितना है, वन फिफ्टी मिलियन किलोमीटर।
ये इधर आपको अगेन जो क्वेश्चन आया है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के ऊपर है, इसकी डेफिनेशन आपको प्रोवाइडेड है। The average distance between the earth and the sun and the earth is known as astronomical unit. ये डायग्राम में आपको जो येलो है ये सन है सेंट्रल, उसके बाहर उसके प्लैनेट्स हैं जो कि अपने अपने ऑर्बिट्स में मूव कर रहे हैं। अंदर ये जो ब्लू है ये आपकी अर्थ है, और अर्थ टू सन जितना भी डिस्टेंस है that is known as astronomical unit. ठीक है, इसको मेजरिंग यूनिट भी बोल लेते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी कंफ्यूजिंग है, यानी कि आपने अपनी अर्थ की जो शेप है वो बतानी है। काफ़ी ज़्यादा लोगों के जो है वो ये ओपिनियंस है कि अर्थ की जो शेप है वो बेसिकली राउंड है, but this is a very wrong concept. ठीक है, अर्थ की जो शेप है वो राउंड नहीं है, वो एलिप्टिकल है। ठीक है, ये एलिप्टिकल शेप जो है ये ओवल टाइप थोड़ी शेप होती है, बट जो आपकी अर्थ है जब वो अपने ऑर्बिट में होती है, मूव कर रही होती है, टिल्ट कर रही होती है, रिवॉल्व कर रही होती है अराउंड इट्स एक्सिस और सेंटर, तो उसकी जो शेप है वो ऐसी नहीं होती। ठीक है, उसकी शेप होती है एलिप्टिकल। और आपको पता है कि ज़मीन कभी भी रुकती नहीं है, वो हमेशा अपनी टिल्टिंग पोजीशन में, अपनी रेवोल्यूशन फेज़ में रहती है। तो इससे आपको ये अंदाज़ा होगा कि जो राउंड पोजीशन है वो अगर एक जगह अगर ज़मीन रुकती तो तब होती, लेकिन जब मूवमेंट में होती है, ये अपनी टिल्टिंग पोजीशन में होती है, तो वहाँ इसकी पोजीशन एलिप्टिकल होती है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके इस लेक्चर का, यस, ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको हर एग्ज़ाम में देखने को मिलेगा। Day and nights are the results of dash. जी, ये rotation of earth and on its axis की वजह से है। लेकिन जब एक साल का ड्यूरेशन ख़त्म हो जाता है 365 डेज़ का, तो तब आपका एक ऑर्बिट जो है वो कंप्लीट होता है, डिस्टेंस ट्रेवल करती है वो अर्थ आपकी, उसको रेवोल्यूशन बोलते हैं। लेकिन जब 24 घंटे के बाद आपका जो एक्सिस चेंज होता है, that is basically because of your rotation of earth. ठीक है, 12 घंटे के बाद जो है वो अगर तो डे है तो नाइट, और अगर नाइट है तो वो आपका डे वाली जो कंडीशन है उसमें वो चली जाती है। तो रोटेशन जो है वो उसकी एक्सिस के गिर्द जो मूवमेंट है उसकी वजह से होगी, और जो रेवोल्यूशन है वो उसके सेंटर के गिर्द मूवमेंट की वजह से होगी। तो ये रोटेशन और रेवोल्यूशन ये दोनों टर्म्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इनको भी आपने याद रखना है।
आगे चलते हैं, कहते हैं the greatest mass of ice on the earth is found in. ये आप सबको पता होगा कि सबसे ज़्यादा जो बर्फ़ पाई जाती है वो आपके अंटार्कटिका में पाई जाती है। यस, आपका जो लेक्चर है वो कंप्लीटेड है। होप सो आपको इसकी समझ लगी होगी। ये जितने भी क्वेश्चंस थे मून के ऊपर और अर्थ के ऊपर, ये सारे के सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट थे, पूछे जा सकते हैं ये अगेन एंड अगेन। आपने इनको अच्छे से याद रखना है। और the most important thing is that कि आपको जो चीज़ें बताई जाती हैं कि साथ साथ इनको कर लें तो वो आप किया करें, क्योंकि अभी F P S C, P P S C question जब पूछ रही है वो काफ़ी ट्रिकी किस्म के होते हैं। और जो अब ये आ रहे हैं क्वेश्चन, ये चेंज होकर आ रहे हैं, थोड़ा वो मॉडिफाइड फॉर्म में आ रहे हैं, रीफ्रेज करके क्वेश्चंस को दे रहे हैं। और कुछ क्वेश्चंस ऐसे आते हैं जो कि डायमेंशन उसकी चेंज कर दी जाती है, ठीक है। एग्जाम्पल पूछ ली जाती है किसी डेफिनेशन की जगह, किसी डेफिनेशन की जगह आ, उसका जो वर्ड है की वर्ड वो पूछ लिया जाता है, उसको डिफ़ाइन करना होता है, ठीक है। कहीं पे आपका अगर मैस पीछे पूछा गया तो आगे उसका वेट पूछ लिया जाता है। तो इस तरीके से आपको चीज़ें जो हैं वो कवर करने की ज़रूरत है। होप सो आपको इन चीज़ों की भी समझ लग गई है। इनको आप नोट्स मेकिंग करते हुए साथ के साथ बनाएं, आपके लिए ये हेल्पफुल होगा। ब्राइट स्पार्क CSS अकेडमी के यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि न्यू आने वाली जितनी भी नोटिफिकेशन है, जितने भी न्यू लेक्चर्स चैनल के ऊपर अपलोड होंगे वो आपको मिल जाएं। अल्लाह हाफिज़।